स्वागत है आपका Q&A के एक नए एपिसोड में। सबसे पहला सवाल सूरज कुमार भाई पूछते हैं, एनटीआर नील मूवी अपडेट बताओ भाई। भाई इस मूवी के रिलीज डेट को अब पूरी तरह से कंफर्म कर दिया गया है। ये मूवी आपको 9 जनवरी 2025 को देखने को मिल जाएगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में थिएटर्स में। 15 महीने के अंदर जूनियर एनटीआर की आपको तीन मूवी देखने को मिलेगी। तीनों मूवी के रिलीज डेट को आप अपने स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। पहली मूवी है देवरा, दूसरी मूवी है वार टू और तीसरी मूवी है एनटीआर नील। अगला सवाल है भाई टॉक्सिक मूवी सही में पोस्टपोन होगा क्या बताओ। हाँ भाई ये मूवी पोस्टपोन होगा। मैंने वीडियो में बताया भी था कि उस टाइम राजा साहेब मूवी रिलीज हो रही है और ये पूरी तरह से कंफर्म हो चुका है कि टॉक्सिक मूवी का रिलीज डेट पोस्टपोन होगा, क्योंकि इस मूवी का काम तब तक कंप्लीट नहीं हुआ होगा, इसीलिए इस मूवी का रिलीज डेट पोस्टपोन होगा। और अभी 8 अगस्त से ही इस मूवी के शूटिंग को शुरू किया गया है, तो उतना टाइम तक इस मूवी का काम कंप्लीट होना पॉसिबल भी नहीं है। और एक बात बताऊं तो सलार एंड डंकी मूवी का क्लास और कल्कि मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि पूरी इंडस्ट्री में किसी के अंदर इतना हिम्मत है कि वो प्रभास के मूवी के साथ क्लास करे। बाय the way ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट पर बताना। अगला सवाल है Kanguva movie release date. Kanguva movie आपको 10 अक्टूबर को देखने को मिलेगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में थिएटर्स में। और कंगुवा मूवी का ट्रेलर आपको 12 अगस्त को, हाँ इसी महीने के 12 तारीख को देखने को मिल जाएगा। अगला सवाल अर्जुन भाई पूछते हैं, रायन मूवी कब ओटीटी पर आने वाली है, प्लीज भाई बताओ। मैंने एक वीडियो अलग से बनाया था कि रायन मूवी आपको इसी महीने के लास्ट वीक तक या फिर अगले महीने के फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में ओटीटी पर। इस मूवी की हिंदी राइट्स भी सन नेक्स्ट के पास ही है, तो बहुत ज्यादा चांस है कि इस मूवी का हिंदी वर्जन आपको अमेजॉन प्राइम वीडियो पर देखने को मिल सकता है। अगला सवाल है, इंडियन टू फ्लॉप होने के बाद इंडियन थ्री आएगा क्या? हाँ भाई इंडियन थ्री मूवी आएगी, क्योंकि इस मूवी का सभी काम कंप्लीट हो चुका है, तो वो इस मूवी को पेंडिंग नहीं रखेंगे। ये मूवी आपको अगले साल ही देखने को मिल जाएगी थिएटर्स में। और इंडियन टू मूवी का हिंदी वर्जन आपको 14 अगस्त को देखने को मिलेगा नेटफ्लिक्स पर। अगला सवाल है भाई मैं बांग्लादेश से बोल रहा हूं, काजल अग्रवाल की आने वाली फिल्म और कब आएगी? हिंदी डिबेट की बात करें तो आपको सत्यभामा मूवी 17 अगस्त को रात को 8 बजे देखने को मिल जाएगी कलर सिनेप्लेक्स के टीवी चैनल पर, और उसके बाद ये मूवी आपको जियो सिनेमा पर भी देखने को मिल जाएगी। और थिएटर की बात करें तो आपको काजल अग्रवाल की नई मूवी 10 जनवरी 2025 को देखने को मिलेगी। मूवी का नाम है विश्वम्भरा। अगला सवाल है भाई Munjya और कल्कि मूवी का OTT release date. Munjya movie इसी महीने के अगस्त को आने वाली थी डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर, लेकिन इस मूवी के ओटीटी रिलीज को पोस्टपोन कर दिया गया है। अब ये मूवी आपको सितंबर के महीने में देखने को मिलेगी डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर, और इस मूवी का टीवी प्रीमियर आपको 24 अगस्त को देखने को मिल जाएगा स्टार गोल्ड के टीवी चैनल पर। लेकिन आपको इस मूवी के ओटीटी प्रीमियर के लिए सितंबर तक का इंतजार करना पड़ेगा। बात करें कल्कि मूवी के बारे में तो कल्कि मूवी का सभी साउथ इंडियन वर्जन आपको इसी महीने के 23 तारीख को देखने को मिल सकता है अमेजॉन प्राइम वीडियो पर, और इस मूवी का हिंदी वर्जन आपको सितंबर के महीने में देखने को मिलेगा नेटफ्लिक्स पर। अगला सवाल है, कल्कि मूवी ने जवान मूवी के कलेक्शन को ब्रेक किया, मुझे लगता है कि कल्कि मूवी जवान मूवी के कलेक्शन को ब्रेक नहीं कर पाएगी। अजय देवगन के अपकमिंग मूवी के बारे में बताओ, मैं जानना चाहता हूं, मैं उन्हें बहुत ज्यादा लाइक करता हूं। और एक सवाल भी कल्कि मूवी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से ही है। मैं कल्कि मूवी का कलेक्शन इसलिए अपडेट नहीं कर रहा हूं क्योंकि इस मूवी के मेकर्स ने लास्ट अपडेट किया था कि कल्कि मूवी का कलेक्शन ग्यारह सौ करोड़ हो चुका है। कुछ वेबसाइट बता रहे हैं कि अभी कल्कि मूवी का कलेक्शन ग्यारह सौ करोड़ हुआ है और कुछ बता रहे हैं कि इस मूवी का कलेक्शन अब बारह सौ करोड़ हो चुका है और ये मूवी जवान मूवी के कलेक्शन को बीट कर चुकी है। तो जब तक इस मूवी के मेकर्स खुद कुछ ऑफिशियली अनाउंस नहीं कर देते हैं तब तक ये बताना मुश्किल है कि इस मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन अभी कितना हुआ है और इस मूवी ने जवान मूवी के कलेक्शन को बीट किया है या नहीं। अजय देवगन की मूवी के बारे में बात करें तो आपको सिंघम अगेन मूवी इसी साल दिवाली पर देखने को मिल जाएगी थिएटर्स में। अगला सवाल है कि पंद्रह अगस्त को कौन सी मूवी ज्यादा कलेक्शन करेगी और उसी से रिलेटेड ही और एक सवाल भी है, तो पंद्रह अगस्त को सबसे ज्यादा कलेक्शन करेगी स्त्री टू मूवी, क्योंकि उस मूवी का हाइप बहुत ज्यादा है और एडवांस बुकिंग भी बहुत ही अच्छा हो रहा है। और मुझे लगता है कि सेकंड नंबर पर खेल खेल में होगी जो कि थोड़ा ज्यादा कलेक्शन करेगी और थर्ड नंबर पर वेदा मूवी हो सकती है। और जो साउथ की मूवी हिंदी में थिएटर में रिलीज हो रही है उनके बारे में बात करके कोई फायदा नहीं है क्योंकि उन मूवी को ज्यादा स्क्रीन नहीं मिलेगा। अगला सवाल है भाई, आपको क्या लगता है सलार टू मूवी का शूटिंग कब स्टार्ट होगा और ये रिलीज कब होगी, प्लीज आंसर। सलार टू मूवी का शूटिंग शुरू हो चुका है और ये मूवी आपको अगले साल दिसंबर के महीने में देखने को मिल सकती है। इस मूवी के मेकर्स ऐसा प्लान कर रहे हैं, अगर सब कुछ सही रहा तो ये मूवी आपको अगले साल दिसंबर के महीने तक देखने को मिल जाएगी। अगला सवाल है रवि भाई, ये बताइए कि डबल आई स्मार्ट मूवी के ट्रेलर में हमें संकेत माथुरे सर का वॉइस देखने को मिला है, तो क्या सच में मूवी में संकेत माथुरे सर ने अपनी वॉइस दी है राम पोथिनेनी सर को? हाँ भाई, आपको मूवी में भी संकेत माथुरे सर का ही वॉइस सुनने को मिलेगा। अगला सवाल है agent Hindi HD movie update. भाई अभी इसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है कि एजेंट मूवी का एचडी वर्जन आपको कब तक देखने को मिलेगा। और अगला सवाल भी एजेंट मूवी से ही है। भाई मैं आपके एक बहुत बड़ा फैन हूं, कि आपने एजेंट मूवी देखी है, आपको एजेंट मूवी कैसी लगी जरूर बताना। Love from Odisha. नहीं भाई, मैंने अभी तक एजेंट मूवी को नहीं देखा है। अगला सवाल है hi bro, mass Maharaja Ravi Teja Mr Bachchan Hindi में कब आएगा, हिंदी रिलीज डेट अपडेट। भाई इस मूवी के हिंदी वर्जन के बारे में अभी कोई भी अपडेट नहीं है। ये मूवी 15 अगस्त को सिर्फ तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज हो रही है। जैसे ही हमें हिंदी से कोई भी अपडेट मिलता है हम आपको बता देंगे। और एक कमेंट था कि ये मूवी किस मूवी की रीमेक है, तो ये मूवी रेड मूवी की रीमेक है, लेकिन इस मूवी में बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं।